सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Online job work को, यहाँ सब्सक्राइब के निशान पर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर भी टच कर दीजिए ताकि हमारी नई नई वीडियो आपके पास पहुंचती रहे और ये बिल्कुल फ्री होता है दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के ऊपर जिसमें आप भी मुझसे काफ़ी हद तक ताल्लुक़ रखते होंगे या आप मेरी बात से काफ़ी हद तक सहमत होंगे। दोस्तों हम बात करेंगे इस टॉपिक में Jio के बारे में। दोस्तों आपको नहीं लगता है कि Jio हमें बेवकूफ़ बना रहा है? दोस्तों देखिए, पहले Jio जब आया था तो वो बिल्कुल पहले फ्री बताया गया था, फिर उसके बाद तीन सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस रखी गई जिसमें हमें तीन महीने का डाटा दिया जाता था और धीरे धीरे उसकी प्राइस भी बढ़ा दी गई। जैसे कि अभी बीच में Jio का फ़ोन भी आया था जिन्होंने पहले हमें फ्री बताया था, लेकिन बाद में पता चला कि वो पंद्रह सौ रुपये का लगभग हमें पड़ेगा। लेकिन जो अगर आप उसकी टर्म और कंडीशन अगर आप देखेंगे, नियम और शर्तें, तो उसमें वो आपको पता चलेगा कि हमें वो छः साढ़े छः हज़ार रुपये का फ़ोन पड़ेगा तीन साल के अंदर। तो दोस्तों मैं आपसे कुछ टॉपिक के और कुछ पॉइंट्स के ऊपर बात करूंगा, तो आप भी अगर उससे ताल्लुक़ रखते हैं तो आप प्लीज़ ध्यान ज़रूर दीजिएगा। देखिए, हम Jio को यूज़ करते हैं। Jio पहले तीन सौ निन्यानवे रुपये में हमें तीन महीने में डाटा देता था, लेकिन धीरे धीरे पहले तो उन्होंने हमें लत लगा दी है और अब धीरे धीरे उन्होंने डाटा जो है वो कम कर दिया गया है और पैसे जो हैं वो बढ़ा दिए हैं। अब हमें तीन सौ निन्यानवे में सिर्फ सत्तर दिन का ही डाटा दिया जाता है, जो कि पहले हमें तीन महीने का दिया जाता था तीन सौ निन्यानवे रुपये में। और अगर अब हमें तीन महीने का अगर डाटा लेना है जो कि सिर्फ चौरासी दिन का ही है, तो वो हमसे साढ़े चार सौ रुपये ले लेते हैं। दोस्तों बात ये नहीं कि वो हमसे साढ़े चार सौ रुपये ले लेते हैं, लेकिन आपने नोटिस किया होगा कि आपके फ़ोन में जो हम फ्री कॉलिंग जो हमें ये Jio देता है, वो हमें फ्री कॉलिंग कैसे देता है? वो भी हमारा डाटा ही यूज़ होता है। जब तक हम नेट ऑन नहीं करते जब तक हमारी फ्री कॉलिंग नहीं लगेगी। और काफ़ी हद तक सिर्फ तीस से चालीस प्रतिशत ही लोगों को हम कॉल करते हैं जो लग जाती है, वरना कोई कॉल Jio से नहीं लगती। हमें अपनी दूसरी सिम के द्वारा ही उन लोगों को फ़ोन करना पड़ता है, क्योंकि Jio लगभग पूरे दिन में आप कहें तो छः सात घंटे वो ऑफलाइन ही पड़ा रहता है। जैसे कि मैं अभी ये वीडियो बना रहा हूँ, देखिए आप, मैं आपको अपने स्क्रीनशॉट ये दिखाता हूँ। देखिए मेरे फ़ोन में ये डाटा ऑन है, आप यहाँ पर देख सकते हैं डाटा ऑन है, लेकिन जो मेरे जो Jio इसकी वॉइस की जो ऐप है वो ऑफलाइन है। मैं बहुत दिनों से ये प्रॉब्लम फेस कर रहा हूँ और मैंने कस्टमर केयर पे भी फ़ोन किया है और आप भी करते होंगे तो आपने ये भी नोटिस किया होगा कि कस्टमर सपोर्ट भी इनका बहुत ही घटिया है। आप उनको फ़ोन कर देते हैं लेकिन उनकी तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आता, चाहे कितने भी दिन क्यों ना हो जाए। मैं आपको देखिए यहाँ पर ये दिखा रहा हूँ एक स्क्रीनशॉट कि मैंने इस तारीख को, ये देखिए नवंबर में ये कंप्लेंट फ़ाइल की थी, लेकिन अभी तक इसका कोई निवारण जो है वो नहीं हुआ। और दूसरी बात, इसकी स्पीड इतनी स्लो है कि आप दूसरी अगर जितनी भी सर्विसेज आजकल हैं उसके मामले में स्पीड बहुत स्लो है। आपको कभी तो सुबह ही मैसेज आ जाता है कि आपने अपने नब्बे प्रतिशत अपना डाटा यूज़ कर लिया है, कभी आपको बिना यूज़ करे ही मैसेज आ जाता है कि आपने पचास प्रतिशत डाटा यूज़ कर लिया है। दोस्तों ये हमें मैसेज भेज देते हैं और उसके बाद हमारे नेट की जो स्पीड होती है वो स्लो कर देते हैं, जबकि ये कहते हैं कि हमें दिन की एक G B four G high speed का इंटरनेट दिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। बहुत ही कम हमें फोर जी की स्पीड दी जाती है और जैसे ही थोड़ी देर हम यूज़ करते हैं तो उससे पहले ही हमें मैसेज भेज देते हैं कि नब्बे प्रतिशत आपने अपनी हाई स्पीड डाटा को यूज़ कर लिया है। तो आपके पास भी ऐसे ही मैसेज आते होंगे और आप भी Jio की जो स्पीड की जो प्रॉब्लम है वो फेस कर रहे होंगे। और जो ये बार बार ऑफलाइन इसकी जो Jio four G voice call जो इसकी ऑफलाइन हो जाती है उसकी भी प्रॉब्लम आपको फेस करने को मिल रही होगी। तो दोस्तों देखिए, ये हमें फ्री वॉइस कॉल देते हैं जो कि लगती नहीं है, हाई स्पीड डाटा हमें देते हैं जो कि कभी हाई स्पीड होता ही नहीं है। स्पीड का इशू हमेशा से ही Jio के ऊपर रहता है। अगर आप गूगल पे भी सर्च करेंगे तो Jio की जो ऑफलाइन की जो ये प्रॉब्लम है हर कोई उसी के बारे में परेशान है और वहाँ पे हर कोई उसी के बारे में बात करता है। अगर आप गूगल पर सर्च करेंगे तो आप देख सकते हैं कि ऑफलाइन की प्रॉब्लम जो है Jio की सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो चुकी है। हर कोई Jio को मतलब ऑफलाइन ही लगभग साठ सत्तर प्रतिशत लोगों को Jio जो है Jio वॉइस कॉल ऑफलाइन ही रहता है। मुश्किल से बीस से तीस परसेंट लोग हैं जिनकी वॉइस कॉल काम करती होगी और मैं आशा करता हूँ शायद आप वो लोग हों। दोस्तों मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, देखिए अब हम Jio के क्यों आदी बने। ठीक है, हमें पहले इतना नेट मिलता था कि हम यूज़ करते थे, लेकिन अब Jio भी उतना ही महंगा हो चुका है जितना और कंपनी, और Jio जितने रुपए में हमें डाटा देती है उतना ही डाटा हमें दूसरी कंपनीज़ भी दे रही हैं। जैसे कि आपने कई हमारी मार्केट में कई कंपनीज़ हैं, मैं भी दूसरी, मेरा पास भी दूसरा एक नंबर है, तो उसकी जब मैं नेट यूज़ करता हूँ तो Jio की स्पीड से काफ़ी हाई स्पीड उसका नेट है। तो दोस्तों मैं तो आपसे यही कहूँगा कि आप अब Jio के पीछे लगना बंद कर दीजिए और अगर आपको दूसरे कोई कंपनी अगर अच्छा ऑफ़र दे रही है तो प्लीज़ आप उसे अपना लीजिए, क्योंकि सेम चीज़ें वो भी दे रहे हैं। सेम जिस तरह से Jio अपनी वॉइस ऐप के ज़रिए आपको फ्री कॉल देती है, उसी तरह वो कंपनी भी आपको अपनी ऐप के थ्रू फ्री वॉइस कॉल दे रही हैं, या फिर वो तो आपको वैसे ही फ्री वॉइस कॉल दे रहे हैं। तो और डाटा भी आपको वो उतना ही दे रहे हैं, दिन भी आपको लगभग उतना ही दे रहे हैं। लेकिन आप एक चीज़ नोटिस ज़रूर करेंगे कि Jio की जो इंटरनेट की स्पीड है उससे वो आपको दो से तीन गुना ज़्यादा हाई स्पीड डाटा ज़रूर देंगे और आप उनकी स्पीड और इनकी स्पीड में आप मैच कर लीजिएगा, आपको दूसरी कंपनी की जो इंटरनेट की स्पीड है वो आपको ज़्यादा ही मिलेगी। तो दोस्तों मैं आपसे सिर्फ यही कहना चाहता था कि आपने अभी अगर इन पॉइंट्सों को ध्यान करा होगा जो मैंने आपको अभी Jio के बारे में बताए, तो आपको भी लग रहा होगा कि Jio कहीं ना कहीं हमारे साथ खिलवाड़ कर रहा है और हमें बेवकूफ़ बना रहा है। तो बस मैं आपसे एक यही इन्फॉर्मेशन साझा करना चाहता था, क्योंकि मैं कई दिनों से Jio की सर्विस को लेकर परेशान था। तो अगर आपको भी ऐसा लगता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और हमारी इस वीडियो को शेयर भी कीजिए ताकि और लोगों तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुँचे। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए या लाल निशान के ऊपर टच करके, और उसके बाद घंटे के निशान पर भी ज़रूर टच कीजिए दोस्तों, ताकि आपको हमारी नई नई इन्फॉर्मेशन लगातार मिलती रहे। और ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।